दोस्तो इस वीडियो में हम फुछेंगे जीके का पांच बड़े हिमाइदार तवाल जो आपके जीवन बनाने में मदद करेगी और हर बीमारी से आपको छुटकारा पाने को भी समय मिलेगा और हर बीमारी को अपने आप मिटा सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सवाल नमबर एक पाचन सकती कमजूर हो जाए तो तुरंत क्या करना चाहिए उससे ठीक करने के लिए दोस्तो नहीं चानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो इसका सही अंचर है खाना खाने के बाद खाना खाने के बाद में एक लाइची सिर्फ लेना है वो भी हारा रंग वाली छोटी वाली लाइची उसको मुह में रख करके चूसना है अगर आप ऐसे करते हैं तो कुछी दिन में पाचन सकती आपकी मजबूत हो जाएग के लिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जनकारी हम ऐसा पाने के लिए दोस्तों इसका सही एंसर है इलाइची का चूर्ण सहद में मिला करके चाटते हैं अगर आप तो समझें कि आपको उनकी नामों निशान तक छाले की मीट जाएगी क्यांकि पेट के गड़मी के कारने होता है सवाल नमबर तीन सुबह के समय में पेट में थोड़ा सा भी अनाई सीवीश हो जाए तो तुरंत क्या करना चाहिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों इसका सहिर अन्सर है एक चमची नी तुरंत खा लेना चाहिए लेटिंग बातरूम से आए अगर बार बार लेटिंग लगते हें एक दो बार लग गई तो समझें कि एक चमची में जरूर पेट गुर्मुस गया है फूल गया है तो एक चमच्चेनी की काम है दूसरा किसी भी चीज़ी का काम नहीं है सवाल नंबर चार एक बार जिनको फारलिस मार दिया है किसी भी अंग में तो उनको क्या करना चाहिए तूरंट नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनिल को सब्सक्राइब करें दोस्तो इसका सही अंसर है कि उनको कोई भी खाना खाना है तो सुच समाज करके खाना है यह नहीं कि कोई भी खाना खाला है कोई भी आनाज तीन परकार की होती है दोस्तों यह देखना है कि किस अंग में मार दिया है फालिस तो कौन सा अनाज खाएं सवाल नमबर 5 शरीर में कि कौमी हो जाए तो कैसे पूरा करना चाहिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब JARO KAR करये आछ़ा रही हमेसा पानके लिए दोस्तों कि अधारा के दोस्तों इसका सफस्राय आनार खाना चाहिए अनार अगर आप खाते हैं गाय का दूद या भैस का दूद खाते हैं तो आपको जो है तुरंत खून की कौमी पूरा होगी और सिहत बन जाएगा थैंकि दूस्तों बने रहें मस्त रहें